Hi everyone, this is Robin और एक बार फिर से मैं आप सभी को welcome करता हूं हमारे इस प्लेटफॉर्म पे, जहां पर हम अपने इस पार्ट में trigonometry के सॉल्यूशन को देखेंगे और जो रेफरेंस हम लेंगे वो Kiran Publications की जो पी वाई क्यूज़ की बुक है उसमें से हम इसका स्टार्टेशन करेंगे। तो जो मैं यहाँ पर क्वेश्चन लूँगा वो आपके क्वेश्चन जो कि बेस्ड होंगे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज़ और आइडेंटिकल फंक्शंस पे, तो उन पर बेस्ड अपने इन क्वेश्चंस को लेने की कोशिश करेंगे। ये कुछ मेरे बारे में जानकारी, my name is Robin. तो चलिए हम अपने सेशन को स्टार्ट करेंगे और इसके साथ साथ अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप मुझे Robin Sharma 199 ये मेरा इंस्टाग्राम यूज़र आईडी है, वहाँ पर जाकर मुझे मैसेज करें। कोई भी आपको डाउट होता है तो मैं कोशिश करूँगा कि आपको उन डाउट्स को सॉल्व करने की कोशिश करूँगा, आपको गाइडेंस दे पाऊँ। तो जिस भी सब्जेक्ट से आपको डाउट होता है आप प्लीज़ मुझे वहाँ से पूछ सकते हैं। तो देखिए, थोड़ा तेज़ हम अपने क्वेश्चन को करने की कोशिश करेंगे ताकि आपको भी उतना एक अप्रोच जो हम एग्जाम में हमें रखनी चाहिए वो किस तरीके से हमें रखनी है वो पता चले। तो देखिए, क्वेश्चन है आपके सामने कि भाई टेन थीटा और कॉट थीटा की वैल्यू अगर दो दी गई है तो बता दीजिए इस एक्सप्रेशन की वैल्यू क्या होगी। तो देखिए, आपको अगर आप वैल्यू पुटिंग में तेज़ हैं तो आप सीधे सीधे बोलेंगे कि यार मैं टेन की I mean theta की वैल्यू अगर 45 रखूँगा तो ये भी वन हो जाएगा, ये भी वन हो जाएगा और वैल्यू आ जाएगी मेरे पास टू। तो बस इसमें भी अगर मैं टेन थीटा टेन की टेन थीटा में मैं टेन थीटा की वैल्यू 45 रखूँगा तो टेन फोर्टी फाइव कितना होगा, वन होगा, वन की पावर एन आपको वन ही देगा, ये भी आपको वन ही मिलेगा और वन प्लस वन आपका यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर आपका यहाँ से करेक्ट होगा। नेक्स्ट है न्यूमेरिकल वैल्यू बतानी है, कॉट 18 है, उसके बाद ये ब्रैकेट में आपको वैल्यू दी गई है। तो देखिए ये जो क्वेश्चंस होते हैं ना, यूजुअली यहाँ पर टाइम हमारा ये ख़राब हो जाता है कि हम ना अपना पेन उठा के पेपर पर लिखना शुरू कर देते हैं, लेकिन आपको वो सब करने की ज़रूरत मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर पड़ेगी। आपको सीधे सीधे काम करना है कि क्या आप ये नहीं सोच सकते कि भी मैंने ट्वेंट ये कॉट 18 जो आपको दिया गया है इसको यहाँ पर अंदर मल्टीप्लाई कर लिया है, ये कॉट 18 आपने यहाँ रख लिया और इसी तरीके से कॉट 18 आपका यहाँ पर चला गया। बस आप सोचिए कि अब आप क्या कर पाएंगे। जब ये कॉट 18 मल्टीप्लिकेशन में है तो कॉट 72 को ये क्या ये कट नहीं कर देगा, क्योंकि आपको पता है कि कॉट 72 को जब आप 90 माइनस एटीन लिखते हैं तो वो टेन थीटा के फॉर्म में आ जाता है। तो ये हो जाएगा आपके पास टेन एटीन और टेन एटीन और कॉट एटीन आपके रिवर्स होंगे तो वो कट जाएंगे। ये है आपके पास कॉस स्क्वायर 22। सेम यहाँ पर आपका कॉट 18 है, जब मैं इस टेन को ऊपर ले जाऊंगा तो क्या बन जाएगा आपका, ये ऑब्वियसली आपका कॉट 72 बन जाएगा। अब कॉट 72 बन जाएगा, मैं इसे टेन एटीन लिख सकता हूँ और टेन एटीन से आपका कॉट 18 कट जाएगा। ये नीचे क्या है आपका सेक स्क्वायर 68, ऊपर जाएगा तो क्या बन जाएगा ये कॉस स्क्वायर 68, जिसे आप क्या लिख सकते हैं साइन स्क्वायर 22। यहाँ पर है कॉस स्क्वायर 22, यहाँ पर है साइन स्क्वायर 22, दोनों का सम किया गया है तो साइन स्क्वायर थीटा और प्लस कॉस स्क्वायर थीटा की वैल्यू क्या होती है, वन होती है, और इसी वजह से आपका यहाँ से आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर वन।
नेक्स्ट है टेन फिफ्टीन की वैल्यू आपको दी गई है टू माइनस रूट थ्री। अब दिए गए एक्सप्रेशन की वैल्यू आपको बतानी है तो कैसे कर सकते हैं, कोशिश करनी है कि देखो आपको जल्द से जल्द आंसर निकलना है। ये कॉट सेवेंटी फाइव क्या लिख सकते हैं आप, ऑब्वियसली आप टेन फिफ्टीन लिख सकते हैं। इसी तरीके से अगर मैं आपसे बोलूँ कि टेन सेवेंटी फाइव को क्या लिख सकते हैं तो आप बोलेंगे कि भाई मैं हाँ इसे कॉट फिफ्टीन लिख सकता हूँ, क्योंकि आपको पता है नाइन्टी माइनस थीटा वाले फॉर्म में होते हैं ये। तो यहाँ से आपको पता चल गया कि जो वैल्यू आपके पास आई है ये आ गई है tan square fifteen plus cot square fifteen, ये आपने निकाल ली है। अब देखिए टेन फिफ्टीन की वैल्यू आपके पास कितनी है, टू माइनस रूट थ्री। तो क्या मैं यहाँ से कह सकता हूँ कि भाई कॉट फिफ्टीन की जो वैल्यू होगी वो मेरे पास टू प्लस रूट थ्री होगी, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि कभी भी अगर ए की वैल्यू है मेरे पास something x minus y root two, I mean x minus y something इस फॉर्म में है, तो आपका वन अपॉन ए का जो वैल्यू हो जाएगा ना वो एक्स प्लस वाई हो जाएगा। ऐसा कब होगा, जब आपका एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर का डिफरेंस क्या होगा, वन होगा। तो सेम आपका यहाँ पर है, यानी कि आपने कॉट फिफ्टीन की वैल्यू यहाँ से निकाल ली टू प्लस रूट फिफ्टीन। तो टेन फिफ्टीन की वैल्यू पुट कीजिए, टू माइनस रूट थ्री इसका स्क्वायर प्लस कॉट फिफ्टीन की वैल्यू कितनी है, टू प्लस रूट थ्री इसका स्क्वायर। अब इसको आप देखकर ही आपको मार्क करना है कि आपका आंसर होने वाला है फोर्टीन। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि मैं two root I mean four root three आएगा, इधर प्लस में आएगा वो कट जाएंगे, यहाँ से फोर प्लस थ्री आपका सेवन होगा, इधर भी आपका सेवन होगा, सेवन सेवन आपका कितना हो जाएगा, फोर्टीन हो जाएगा, और यही वजह है आपका यहाँ पर आंसर वन हो जाएगा। नेक्स्ट है अगर एक्स वाई आपके एक्यूट एंगल हैं और एक्स प्लस वाई की वैल्यू जीरो और नाइन्टी के बीच में लाई करती है और दिया गया है आपको कि भाई sine two x minus twenty और cos two y plus twenty equal है, तो वैल्यू बता दीजिए एक्स प्लस वाई टेन के वैल्यू के। तो देखिए अगर साइन और कॉस की वैल्यू इक्वल दी गई है तो उनके एंगल का सम आपका नाइन्टी के इक्वल होगा, यानी कि यहाँ पर आप कह सकते थे कि भाई two x minus twenty plus two y plus twenty इसकी वैल्यू आपको कितनी दी गई है, नाइन्टी। ट्वेंटी आपका कैंसिल आउट हो जाएगा और एक्स प्लस वाई की वैल्यू आ जाएगी आपके पास यहाँ से कितनी, फिफ्टी, फोर्टी फाइव। ये क्वेश्चन आपको देखकर ही करना था, ये मैं लिखने के लिए समझाने के लिए कर रहा हूँ, ठीक है, वरना यहाँ पर आपको देखकर ही करना था कि भाई ये दोनों का सम नाइन्टी होगा, ट्वेंटी ट्वेंटी कट जाएगा, दो कॉमन आएगा, नाइन्टी डिवाइडेड बाई टू यानी कि एक्स प्लस वाई की वैल्यू मेरे पास कितनी आ जाएगी, फोर्टी फाइव आ जाएगी। और टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू पूछिए तो इसको करने में तो आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगना चाहिए था। नेक्स्ट है आपका दिया गया है कि भाई ए और बी आपके क्या है, कॉम्प्लीमेंट्री, यानी कि दोनों का सम कितना होगा, नाइन्टी डिग्री होगा। उसके बाद ये जो एक्सप्रेशन है इसमें वैल्यू पुट करके बता दीजिए। भाई देखिए आपको दिया गया है ए और बी का सम नाइन्टी। अब आपका मन करता है आप ए को भी फोर्टी फाइव ले लीजिए और बी को भी फोर्टी फाइव ले लीजिए। आप ऐसा अगर करेंगे तो आपके लिए कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगी। कैसे कि भाई सेक स्क्वायर ए में फोर्टी फाइव रखूंगा, रूट टू होता है, रूट टू का स्क्वायर दो मिल जाएगा, यहाँ पर भी दो मिल जाएगा, यहाँ पर दो इंटू दो मिल जाएगा, सम भी चार मिला, मल्टीप्लिकेशन भी चार मिला, कट के आपको क्या मिल गया, जीरो। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा करेक्ट।
नेक्स्ट आपको ये वैल्यू दी गई है, बता दीजिए कि भाई इस एक्सप्रेशन की वैल्यू क्या होगी। तो देखिए पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि यहाँ पर ये जो एक्सप्रेशन दिया गया है इसमें नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं। तो कैसे निकालते हैं कि भाई टी एन की वैल्यू आप जो इनिशियल टर्म होता है number of term minus one into difference जो इन टर्म्स के बीच में है। तो टी एन यानी कि लास्ट टर्म आपका कितना है यहाँ पर 85, ए की वैल्यू कितनी है आपकी five plus n minus one into difference कितना है वन है, तो वो ऐसे रहने देंगे। 80 हो गया। अब ये 80 अगर यहाँ पर हो जाएगा तो 80 में से अगर मैं 1 ऐड करूँगा तो एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपके पास 81। अब देखिए आप मुझे यहाँ से एक बात बताइए, साइन स्क्वायर फाइव को आप क्या लिख सकते हैं, कॉस स्क्वायर 85 लिख सकते हैं या नहीं लिख सकते हैं? यानी कि इस 81 में आपके 80 जो ऐसे नंबर्स हैं वो आपके पेयर बना रहे होंगे, यानी कि उसमें आपके sine square theta plus cos square theta वाले फॉर्म बन रहे होंगे। तो ऑब्वियसली जो 80 होंगे, 80 आपके कितने हो जाएंगे, 40 हो जाएंगे वैल्यू में। अब एक वैल्यू बच जाएगी, वो कौन सी वैल्यू होगी आपके पास, वो होगी sine square 45। Sine square 45 कितना देगा, वन अपॉन रूट टू का स्क्वायर कितना देगा, हाफ। तो 40 प्लस हाफ जब आप करेंगे तो कितना आएगा, साढ़े चालीस। और ऑप्शन नंबर आपका यहाँ से कौन सा करेक्ट हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट एक्सप्रेशन है उसी सेम पैटर्न पर बेस्ड है, लेकिन देखिए यहाँ पर लोग बहुत ज़्यादा गलती कर देते हैं। अब वो क्या करेंगे, उन्हें लगेगा कि यार मैं इसको यहाँ पर नंबर ऑफ टर्म्स निकालने की कोशिश करता हूँ, लेकिन नंबर ऑफ टर्म्स आपको तब निकालनी है जब आपको पेयर बनाने हो। किसके, साइन स्क्वायर थीटा और कॉस स्क्वायर थीटा के। देखिए 90 तो किसी के साथ पेयर नहीं बनाएगा, इसको बाहर कर दीजिए। अब उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको आप नंबर ऑफ टर्म्स निकाल लीजिए। जैसे 85 आपका लास्ट में है, इनिशियल टर्म आपका 5 है, plus n minus one into difference कितना है सबके बीच में 5, ये कितना हो गया 80, 80 डिवाइडेड बाई 5 कितना होगा 16, और ये हो गया आपका एन माइनस वन, एन की वैल्यू कितनी आ गई पास 17। देखिए एन की वैल्यू 17 आई है, 17 में से 16 तो आपके वो होंगे जो आपके पेयर बनाएंगे, और प्लस इसमें आपका छुपा हुआ है साइन स्क्वायर 45, और एक लास्ट में आपका बचा हुआ है साइन स्क्वायर 90। ये आपका कितना बन जाएगा, 8 बन जाएगा, ये कितना बनेगा, हाफ बनेगा, ये कितना बनेगा, 1 बनेगा, 8 और एक 9 यानी कि 9.5 आपका यहाँ से हो जाएगा आंसर। थोड़ा तेज़, थोड़ा क्विक और थोड़ा ध्यान से अगर आप क्वेश्चन की अप्रोच तेज़ करेंगे तो आपको चीज़ें बहुत आसान लगेंगी। नेक्स्ट है आपको एक्सप्रेशन दिया गया है, बता दीजिए कि भी इसका मान क्या होगा। देखिए कॉस 51 है, अगर मैं इसको ऑपोजिट लिखने की कोशिश करूंगा तो ये कितना बन जाएगा आपका, साइन 39 बन जाएगा, यानी कि आपस में कट जाएंगे, यहाँ आपका 1 हो जाएगा। ये टेन इलेवन है, यहाँ पर टेन फिफ्टी नाइन है, तो क्या मैं ये वैल्यू को नहीं, टेन इलेवन किससे कटेगा, 79 से कट जाएगा, क्योंकि ये आपका कितना हो जाएगा कॉट 11 हो जाएगा। टेन थर्टी वन आपका टेन फिफ्टी नाइन से कट जाएगा, क्योंकि ये आपका कितना हो जाएगा कॉट 59 हो जाएगा। टेन फोर्टी फाइव आपका 1 होता है, 2 में अगर 1 का मल्टीप्लाई करूंगा तो यहाँ पर कितना आएगा आपका 2, तो यानी कि 3 आपका पॉजिटिव में आया है, अब बाद में यहाँ पर है माइनस। अब माइनस वाली वैल्यू को देख लेते हैं, ये को मैं क्या लिख सकता हूँ, कॉस स्क्वायर 21 लिख सकता हूँ या नहीं लिख सकता हूँ, ये आपको पता है। अब 3 में 1 का मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा 3, और ये कट जाएंगे और वैल्यू आएगी आपके पास 0। तो यहाँ पर आपका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर 4।
नेक्स्ट एक्सप्रेशन आपके पास है, थीटा की वैल्यू बता दीजिए, तो कुछ नहीं करना है, ऑप्शन को उठाइए पुट कीजिए। मैं अगर 45 पुट करता हूँ, और देखिए लिखना नहीं है, हर वैल्यू को पुट करने के लिए लिखना नहीं है, बस सोचिए कि भाई मैं क्या यहाँ पर तीन के करीब जा पा रहा हूँ या नहीं। अब देखिए जैसे ही आपने 45 रखी तो ये आपका वन हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा 45 में वन बाई टू हो जाएगा, ये नीचे आपका वन बाई टू आ जाएगा, ऊपर आपका वन बाई टू है तो थ्री तो नहीं आएगा। थर्टी पुट करके देखता हूँ, थर्टी पुट करके रखूँगा तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, ये तीन हो जाएगा, ये आपका कितना हो जाएगा, ये आपका तीन बटे चार हो जाएगा, तो तीन माइनस तीन बटे चार, ऊपर आपका कितना है तीन बटे चार, ये कितना हो गया आपका नौ चार और ऊपर आ गया तेरा आपका तीन चार, नहीं वन बाई थ्री आएगा, ये भी नहीं होगा। सिक्सटी चेक कर लीजिए, कॉस सिक्सटी कितना हो जाएगा आपका वन बाई टू हो जाएगा, नीचे आपका कितना आ जाएगा ये वन बाई थ्री आ गया, और ये आपका कितना आ गया वन बाई टू आ गया। अब देखिए करके कितना आएगा वन बाई टू, नीचे आपका छः हो गया, ये आपका कितना आ जाएगा, ये आपका दो हो गया, ये आपका कितना हो गया, ये आपका आ जाएगा यहाँ पर तीन, और ऊपर जाएगा आपका ये वैल्यू, और यहाँ से कितना वैल्यू आ जाएगा आपका तीन आ जाएगा। तो देखिए थीटा की वैल्यू ये माइनस आना चाहिए था क्या, अगर मैं सिक्सटी वैल्यू पुट कर रहा हूँ तो मैंने यहाँ पर मिस्टेक किया है क्या, वन बाई टू हो जाएगा, ये आपका कितना हो जाएगा वन बाई थ्री, ये माइनस वन बाई टू, तो ऑब्वियसली ये बड़ा है तो माइनस में वैल्यू आएगा। देखिए माइनस थ्री मेरा यहाँ से आ रहा है, अगर यहाँ पर माइनस थ्री होता तो शायद, या फिर मैंने कैलकुलेशन में कुछ मिस्टेक किया है, आप एक बार चेक कर लेंगे। लेकिन देखिए ऑप्शन के थ्रू जाएंगे और कोशिश कीजिए कि आप ऐसे ही जो एक्सप्रेशन दिया गया है उसमें पुट करने की कोशिश करें। नेक्स्ट है ए की वैल्यू है ten eleven twenty nine, ten twenty nine और बी की वैल्यू है, ये बताना है कि भाई कौन सा एक्सप्रेशन यहाँ पर आने वाला है। तो देखिए कोशिश करता हूँ, देखिए यहाँ पर देखकर ही आप बता पाएंगे ये क्या दिया गया है आपको। ऑब्वियसली ये टेन ट्वेंटी नाइन होगा, ये क्या है, ये आपका टेन इलेवन होगा। अब बस सीधे सीधे दिख गया कि भाई अगर आप ए में दो का मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपको बी मिल जाएगा। बस आपका यहाँ से कौन सा ऑप्शन हो गया, थर्ड ऑप्शन।